हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। आज हम राजस्थान के इतिहास में महाराणा राय सिंह के बारे में कुछ प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। महाराणा राय सिंह की माता का क्या नाम था? महाराणा राय सिंह की माता का क्या नाम था? Ratnavati. Ratnavati one is right answer. Maharana Rai Singh की माता का नाम रत्नावती था और पिता का नाम क्या था? कल्याण सिंह राठौड़। पिता का नाम क्या था? कल्याण सिंह राठौड़। कल्याण सिंह राठौड़। महाराणा राय सिंह को राजपूताने का कर्ण, राजपूताने का कर्ण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राजपूताने का कर्ण, राजपूताने का कर्ण भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, महाराणा राय सिंह को राय की उपाधि दी गई। महाराणा राय सिंह को राय की उपाधि दी गई अकबर द्वारा। अकबर द्वारा। Third is right answer. Akbar द्वारा। Third is right answer. Question number पच्चीस, किसके बाद राय सिंह को बीकानेर का शासक बनाया गया? किसके बाद राय सिंह को बीकानेर का शासक बनाया गया? कल्याण सिंह के बाद। One is right answer. Kalyan Singh के बाद। One is right answer. Akbar ने राय सिंह को जोधपुर कब दिया था? अकबर ने राय सिंह को जोधपुर कब दिया था? पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। Four is right answer. Four is right answer. Question number सत्ताईस, दतानी का युद्ध कब हुआ था? दतानी का युद्ध कब हुआ था? दतानी का युद्ध पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था। पंद्रह सौ तिरासी। दतानी का युद्ध पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था। One is right answer. Datani का युद्ध सत्रह अक्टूबर, सत्रह अक्टूबर पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था। सत्रह अक्टूबर पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था और यह अकबर की फौज व सिरोही के राव सुल्तान के बीच हुआ था। यह अकबर की फौज व सिरोही, व सिरोही के राव सुल्तान के बीच हुआ था। सिरोही के राव सुल्तान, सिरोही के राव सुल्तान के बीच हुआ था।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, राय सिंह को राजपूताने का करण किसने कहा? राय सिंह को राजपूताने का करण किसने कहा? मुंशी देवी प्रसाद ने। Four is right answer. Munshi Devi Prasad ने। Four is right answer. Maharana Rai Singh को राजपूताने का करण किसने कहा? मुंशी देवी प्रसाद ने। क्वेश्चन नंबर उनतीस, राय सिंह की रचना निम्नलिखित में से कौन सी है? राय सिंह की रचना निम्नलिखित में से कौन सी है? राय सिंह महोत्सव, ज्योतिष रतनमाला, बालबोधनी टीका, उपरोक्त सभी। फोर is right answer. ये सभी राय सिंह की रचनाएँ हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, राय सिंह का देहांत कहाँ हुआ था? राय सिंह का देहांत कहाँ हुआ था? बुरहानपुर में। राय सिंह का देहांत कहाँ हुआ था? बुरहानपुर में। राय सिंह का देहांत कहाँ हुआ था? बुरहानपुर में। अकबर ने द्वारा राय सिंह को जूनागढ़, कौन कौन सी? अकबर द्वारा राय सिंह को जूनागढ़, जूनागढ़, नूरपुर, नूरपुर और शमशाबाद और शमशाबाद की जागीर भी दी गई थी। अकबर द्वारा राय सिंह को जूनागढ़, नूरपुर और शमशाबाद की जागीरें भी दी गई थी। जूनागढ़ का दुर्ग का निर्माण भी महाराणा राय सिंह ने करवाया था। जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? महाराणा राय सिंह ने। जूनागढ़ दुर्ग को जमीन का जेवर कहते हैं। जूनागढ़ दुर्ग महाराणा राय सिंह ने करमचंद पवार की देखरेख में बनवाया था। किसकी देखरेख में? करमचंद पवार की देखरेख में। राय सिंह को जहांगीर द्वारा पाँच हजार का मनसब दिया था, दिया गया था। जहांगीर ने राय सिंह को पाँच हजार का क्या दिया था? मनसब। पाँच हजार का मनसब भी दिया था। और राय सिंह को दक्षिण का सूबेदार भी नियुक्त किया गया था। राय सिंह का राज्याभिषेक कब किया गया था? पंद्रह सौ चौहत्तर में। राज्याभिषेक कब किया गया था? पंद्रह सौ चौहत्तर में। हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।